आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे प्रश्नावली आठ दशमलव एक का प्रश्न संख्या ग्यारह देखेंगे। तो आइए देखते हैं प्रश्न संख्या ग्यारह क्या दिया हुआ है। बताइए कि निम्नलिखित कथन सत्य है या असत्य, कारण सहित अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। जो कथन दिए गए हैं एक से पाँच तक, इसको आपको बताना है ये सत्य है या असत्य, तथा साथ ही साथ इसका कारण भी बताना है। तो आइए इसमें पहला देखते हैं। टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है। टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है, तो ये जो दिया गया है ये कथन, ये क्या है, असत्य है, क्योंकि टेन ए का मान एक से बड़ा भी हो सकता है, है ना। टेन ए का मान एक से बड़ा भी हो सकता है, ये असत्य है क्योंकि टेन ए का मान एक से बड़ा भी हो सकता है। तो टेन ए में यदि कोण ए बराबर अगर हम ज़ीरो डिग्री लें तो क्या मिलेगा आपको, टेन जीरो, और टेन जीरो जो मिलेगा ये मिल जाएगा ज़ीरो डिग्री, ठीक है ना। और जो कि जी, जीरो क्या है, वन से छोटा है। यदि हम कोण ए का मान ले लें तीस डिग्री, तो क्या मिलेगा, टेन तीस डिग्री, और टेन तीस डिग्री का मान एक बटा करड़ी में तीन, और करड़ी में तीन का मान एक दशमलव सात तीन दो एक ये होता है। अगर हम एक, एक में एक दशमलव सात तीन दो एक से भाग दें तो आएगा जीरो दशमलव पाँच सात सात तीन, जो कि एक से क्या है, छोटा है। दूसरा, यदि कोण ए का मान ले लें साठ डिग्री, ठीक है, तो यहाँ पे टेन साठ डिग्री मिलेगा, और टेन साठ का मान होता है करड़ी में तीन, इसका मान होता है एक दशमलव सात तीन दो एक, जो कि एक से क्या है, बड़ा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ए का मान जैसे जैसे बदलता गया है वैसे वैसे टेन का मान आ, बदलता गया है, ठीक है। तो यहाँ पे पहले कंडीशन में जब ए का मान जीरो डिग्री लिया गया तो टेन का मान जो आया है वो एक से छोटा मिला है, और तीस डिग्री पर टेन का मान जो आया एक से क्या मिला, छोटा मिला। लेकिन साठ डिग्री पर जो टेन का मान आया है वो एक से क्या है, बड़ा है। तो यहाँ पे एक कंडीशंस में, एक स्थिति में टेन का मान क्या आ गया, एक से बड़ा आ गया है, है ना। जो कि ये जी दी गई है, ये जो कंडीशंस, जो स्टेटमेंट दिया गया है, टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है, ये इसका क्या करता है, विरोध करता है ना। टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है, उसका ये विरोध करता है। अतः ये कथन क्या हो जा, हो जाएगा, पहला असत्य हो जाएगा, ठीक है ना। दूसरा देखते हैं, दूसरा है कोण ए के किसी मान के लिए सेक के बराबर बारह बटे पाँच, ये क्या है, ये सत्य है, क्योंकि सेक ए कितना दिया गया था, बारह बटे पाँच दिया गया है, और इसमें हम भाग दें तो बारह में पाँच से भाग देंगे तो पाँच दूनी दस, पाँच चौके बीस, दो दशमलव चार आएगा, ठीक है, जो कि क्या है, एक से बड़ा है, है ना। और हम जानते हैं कि जो सेक का मान होता है वो एक से क्या होता है, बड़ा होता है, और यहाँ पर आया भी है सेक का मान एक से बड़ा, है ना, क्योंकि हम जानते हैं जो सीकेंट का मान होता है, सेक का मान वो क्या होता है, एक से बड़ा होता है, और यहाँ पर सेक ए का मान एक से बड़ा आया है, अतः यह कथन क्या हो गया, सत्य है, क्योंकि, क्योंकि सेकेंट, सेकेंट का, सेकेंट का मान, सेकेंट का मान एक से क्या होता है, एक से बड़ा होता है, एक से बड़ा होता है, ठीक है ना। और यहाँ पर आया भी है एक दो, एक से बड़ा दो दशमलव चार, ठीक है, अतः यह सत्य हो गया। अब हम इसका दूसरा तीसरा पार्ट देखेंगे। इसका तीसरा पार्ट देखते हैं। तीसरा क्या दिया हुआ, तीसरा दिया है कॉस ए कोण ए के कोसेकेंट के लिए प्रयुक्त एक संक्षिप्त रूप है, ये असत्य है, क्योंकि, क्योंकि कॉस ए कोण ए के कोसाइन के लिए प्रयुक्त संक्षिप्त रूप होता है, ठीक है। चौथा क्या है, कॉट ए, कॉट और ए का गुणनफल होता है, ये भी असत्य है, क्योंकि कॉट ए कोण ए का कोटेंजेंट होता है, यानी कि हिंदी में इसको कहेंगे कोटि स्पर्श्या, कोटि स्पर्श्या होती है, स्पर्श्या होती है, ठीक है। पांचवा क्या है, पांचवा दिया है किसी भी कोण थीटा के लिए साइन थीटा चार बटे तीन होता है, ये असत्य है, क्योंकि साइन का मान एक से छोटा होता है, छोटा होता है। और यहाँ पे जो दिया गया है साइन का मान आप देख सकते हैं, साइन थीटा बराबर चार बटे तीन भाग देंगे तो एक दशमलव तीन आएगा, तीन आएगा, जो कि एक से क्या है, बड़ा है। तो यहाँ पे जो साइन का मान दिया गया है वो साइन थीटा बराबर चार बटे तीन है, तो चार में तीन से भाग देंगे तो एक दशमलव तीन तीन आ रहा है, जो कि एक से क्या आ रहा है, बड़ा आ रहा है। और ये गलत है क्योंकि साइन का मान क्या होता है, एक से छोटा होता है। ठीक है, कि साइन का मान क्या होता है, एक से छोटा होता है और यहाँ पे बड़ा आ गया है। तो इस तरह से आपने पांचों जो कथन दिए गए थे उसको आपने बता दिया कि कौन सत्य है, असत्य है, कारण सहित। ठीक है।